नमस्कार, welcome back to my channel और मैं हूँ शिखा। पता है लाइफ में प्रॉब्लम कहाँ पर आती है? जब सब कुछ ठीक हो जाने के बाद हम रीस्टार्ट नहीं कर पाते। मतलब हमें ये पता नहीं होता कि हम फिर से शुरुआत कैसे करें। कुछ ऐसा ही होता है जब breakup के बाद हम moveon करने की कोशिश कर रहे होते हैं और हमें moveon करने के बाद ये समस्या आती है कि हम नेक्स्ट relationship में कैसे जाएं, हम कैसे खुद को तैयार करें कि हम नेक्स्ट relationship में जाएं और वो चीज़ जो हमारे लिए हो वो वर्क भी करे। देखिए, ये बहुत ही मुश्किल चीज़ होती है और इसको करने के लिए बहुत करेज चाहिए, बहुत हिम्मत की बात होती है एक बार टूटने के बाद फिर से जुड़ना और ना जुड़ना तो जुड़ने की तरफ एक कदम बढ़ाना। जब हम दूसरे रिश्ते में जाते हैं तो हमारी उम्मीद यही होती है कि कम से कम इस बार तो वैसा नहीं होगा और इस बार वैसी गलतियां नहीं होंगी जो शायद पहले मुझसे हुई या शायद पहले ऐसी सिचुएशन बन गई जिसकी वजह से चीज़ें ख़राब हुई और हमारा breakup हुआ। तो अगर आप breakup के बाद moveon कर चुके हैं, करना चाहते हैं या फिर आप कोशिश कर रहे हैं और भूल नहीं पा रहे हैं, तो ये वीडियो आप एंड तक ज़रूर देखिए, क्योंकि यहाँ हम आपको moveon करने के साथ-साथ ये भी बताने वाले हैं कि आपको अगले रिश्ते में कैसे जुड़ना है, क्या कुछ आपको अपनी तरफ से एफर्ट्स करने हैं और आप नेक्स्ट relationship में कैसे जा सकते हैं। तो देखिए, ये बहुत चैलेंजिंग काम होता है कि एक टूटा हुआ दिल आप जोड़ने के लिए खुद से जा रहे हैं। देखिए, कई बार क्या होता है कि हम, हमें जब कोई लॉस होता है तो हम वो डिस्कस करते हैं। जैसे मान लीजिए आपके कोई फाइनेंशियल लॉस हो गया, आप डिस्कस करेंगे। अगर आपका कोई ऐसा है, आ, जो चला गया, कहीं डिस्टेंस प्लेसेस पर चला गया, तो आप शेयर करेंगे। बट जब हम अंदर से टूटते हैं तो वो चीज़ शेयर करने के लिए बहुत गट्स चाहिए, और क्योंकि हम शेयर नहीं करते इसलिए moveon करने में टाइम भी लगता है और तकलीफ़ भी बहुत होती है। तो जब हम दूसरे रिश्ते में जुड़ने की कोशिश कर रहे होते हैं, देखिए कॉमन सी बात है, लाइफ है, लाइफ में रिश्ते जुड़ते चले जाते हैं, बट ये जो एक अहम रिश्ता होता है, जो एक पार्टनर का रिश्ता होता है, ये हमारी चॉइस होती है। हमें किसके साथ रहना है और किसके साथ नहीं रहना है, ये हमारी चॉइस होती है। तो जब हम उस तरफ अपना कदम बढ़ाते हैं तो हम, हमारे लिए मुश्किल इसलिए भी हो जाता है क्योंकि अभी-अभी तो हम उस दौर से गुजरे हैं जहां हमारे पास इतनी सारी यादें हैं जो हम दोबारा अगर क्रिएट करने जाएंगे वही सब कुछ तो शायद नहीं कर पाएंगे। इसका मतलब ये है कम्प्लीटली आप moveon नहीं कर पाए। अगर आपने अभी भी वो चीज़ संजो के रखी है तो मुश्किल आने वाली है आपको नेक्स्ट रिलेशन में जाने में। ओके, दूसरी बात ये होती है कि अगर आपका फर्स्ट रिलेशन, आपका प्रीवियस रिलेशन और जिस रिश्ते में आप जाना चाहते हैं आप, उसके बीच में अगर बहुत ज़्यादा गैपिंग हो जाए तो भी प्रॉब्लम आती है। प्रॉब्लम इसलिए आती है क्योंकि आप उससे moveon कर गए और आप बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल हो गए, जिसकी वजह से आपका जो emotional कनेक्ट है वो किसी के साथ होने में बड़ी प्रॉब्लम आती है। तो अगर आप कम्प्लीटली moveon नहीं हो पाए हैं या फिर आपके प्रीवियस रिलेशन और प्रेजेंट रिलेशन जो आप चाहते हैं उसमें टाइम ज़्यादा हो गया है, दोनों ही कंडीशंस में आपको प्रॉब्लम आ सकती है। तो आपको करना क्या है वो अब हम आपको बताने वाले हैं। पहले बात करते हैं आपकी उस साइकोलॉजी की या किसी भी इंसान की उस समय उसकी साइकोलॉजी क्या होती है, वो क्या सोच रहा होता है, क्या फील कर रहा होता है जब वो किसी से डिटैच हुआ है, जब वो moveon करने का ट्राई कर रहा है। उस समय दिल में इतना सारा गिल्ट भी होता है क्योंकि कई बार breakup हमारी ही गलती की वजह से हो जाता। शायद हमने अगले को ट्रीट नहीं किया, शायद हमने आ, ऐसा कुछ कर दिया जो शायद एक्सपेक्टेड नहीं था। बहुत सारी चीज़ें होकर के हमें कभी-कभी गिल्ट फील होता है, कभी-कभी हम बहुत गुस्से में हो जाते हैं क्योंकि हमें लगता है कि ये मेरे साथ ही क्यों। हम ये भूल जाते हैं कि दुनिया में और भी लोग हैं हमारी तरह और शायद किसी और का breakup हमसे भी बुरी तरह हुआ हो। एंगर, गिल्ट, सैडनेस और ये माहौल बन जाता है कि ऐसे लगता है this is the end of everything, सब कुछ ख़त्म है, इसके आगे कुछ नहीं है। और यही सब होने की वजह से जो चीज़ें होती हैं वो ईज़िली वर्क नहीं कर पाती, ये कभी ईज़ी नहीं होता। तो ईज़ी करने के लिए जो पहली चीज़ है वो ये है कि जिस कन्फ्यूजन, गिल्ट और सैडनेस की स्टेट में आप हैं उससे आप बाहर निकलें। उससे आप बाहर तभी निकल पाएंगे जब आप खुद का ध्यान देंगे। देखिए, जाने वाला चला गया, उसने रीज़न कोई भी हो, किसी की भी गलती हो, बट जो ट्रुथ है वो ये है कि वो अब आपके साथ नहीं है। आपके साथ हैं आप, और आपके साथ ये आपका शरीर, आपका मस्तिष्क, आपका जो साइकोलॉजी है उसका सही होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप चाहते हैं तो बहुत ज़रूरी हो जाता है कि आप खुद पर फोकस करें, क्योंकि जब तक आप खुद पर फोकस नहीं करेंगे तब तक आप उस चीज़ से कभी नहीं निकल पाएंगे। तो जो पहली चीज़ है, खुद पर फोकस करिए और वो सारी चीज़ें जो आपको खुशी देती हैं, और उस इंसान से मिलने से पहले भी आप खुश रहते थे, आप खाना खाते थे, आप घूमने जाते थे, ये मत भूलिए कि आप तब भी ज़िंदा थे और बहुत सी ऐसी चीज़ें थी जो आपको खुशी देती थी। आपको पहले खुद की तलाश करनी है, ये ढूंढिए कि, कि क्या चीज़ आपको खुशी देती है, किसको करने में आप इन्वॉल्व हो जाते हैं। इन्वॉल्व होने का मतलब ये है कि किसको करने में आपको इतना इंटरेस्ट आता है कि आप शायद उसको घंटों घंटों वो काम कर सकते हैं और आपको आसपास की दुनियादारी से मतलब नहीं रहता। तो अगर आप ऐसी एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होते हैं तो आप खुद पर फोकस ज़्यादा कर पाते हैं, और जब आप खुद पर फोकस करते हैं तो वो सारी चीज़ें जो अभी तक आपको प्रॉब्लम दे रही थी, जो अभी तक आपके सराउंडिंग में थी, वो सारी की सारी दूर होती चली जाती हैं। देखिए, याद रखिए कि इस समय आप एक हीलिंग स्टेज में हैं जहां आप खुद को HEAL कर रहे हैं, moveon करने की कोशिश कर रहे हैं। तो यहाँ पर आप जो भी एक्ट करेंगे, जो भी स्टेप लेंगे, वो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है। और अगर आप ये सोच लें कि मैं जो भी कर रहा हूँ वो सिर्फ और सिर्फ मेरे लिए है, तो आप ये और अच्छे से कर पाएंगे और आप उस इंसान को भूलने में भी आपकी मदद करेगा। क्योंकि एक ये जो फीलिंग होती है ना कि ये मैं अपने लिए कर रहा हूँ, ये शॉपिंग मैंने अपने लिए करी है, तो it, uh, feels, it makes you more detach from the other things. वो आपको दूसरी चीज़ों से डिटैच कर देता है। तो अब डिटैच होने के लिए सबसे बड़ा काम जो आपको करना है, जो आजकल बड़ा मुश्किल है, वो ये है कि आपको स्पेस देनी है, खुद के लिए क्रिएट करनी है और आपको फिज़िकली कभी उस इंसान से नहीं मिलना। अगर वो कहता भी है, कई बार लोग क्या होता है breakup के बाद भी कहते हैं चलो एक बार मिल लेते हैं, और कई बार तो लोग इसलिए मिल, मिलते हैं क्योंकि शायद उनकी कोई सो कॉल्ड उनका कोई बेनिफिट होता है या फिर वो किसी पर्पस से मिलते हैं। तो अगर ऐसी सिचुएशन आ रही है, प्लीज़ से नो। फिज़िकली भी आपको उस इंसान के पास नहीं जाना, डिस्टेंस मेंटेन करना है और सोशल मीडिया पर भी प्लीज़ उसको स्टॉक ना करें। उसकी लाइफ में क्या चल रहा है that is none of your matters. अब वो आपके लिए ज़रूरी नहीं है क्योंकि आप उसके लिए ज़रूरी नहीं हैं। तो सोशल मीडिया पर और फिज़िकली भी आपको दूरी बनानी है उस इंसान से, ताकि वो सारे ट्रिगर पॉइंट्स, वो सारी मेमोरीज फिर से रिफ़्रेश ना हो जाएं जो आप डिलीट करना चाहते हैं अपने माइंड से। अब देखिए, सबसे इम्पॉर्टेंट बात, एक चीज़ जो बहुत सारे लोग करते हैं वो ये होता है कि जब आप सही स्टेट में नहीं होते, आपका मेंटल पीस कहीं जा चुका है, आप हमेशा किसी को सोच रहे हैं, तो दो चीज़ों की तरफ इंसान जाता है, वो है आपका या तो आप अल्कोहल को ऑप्ट करते हैं या फिर कुछ लोग ड्रग्स की तरफ चले जाते हैं। देखिए, ये आसान तो बहुत है, taking a peg is very easy, आप अल्कोहल कंज्यूम कर लेंगे, बहुत आसान है, बट क्या वो परमानेंटली आपको उस पेन से निकाल पाएगा? नहीं निकाल पाएगा। इस ये इजी है, आप कबीर सिंह बन सकते हैं, वो फैशनेबल आपको लग सकता है, थोड़े दिन तक लोग आपको कहेंगे कि देखो वो पेन में है, वो उसको बहुत प्यार करता है इसलिए उसने ये सब शुरू किया, लेकिन ये सल्यूशन नहीं है। आप सल्यूशन अपने लिए ढूंढ रहे हैं, इसलिए जब आप अपने लिए ढूंढ रहे हैं तो आप अपनी बॉडी को डैमेज क्यों कर रहे हैं, क्यों करना है ऐसे? और जब आप moveon कर जाएंगे, आप दूसरे रिश्ते में जाएंगे, तो आप ये देखेंगे कि इस टाइम जो डिसीजन मेकिंग आपकी है वो कितनी प्रॉपर है, कितना आप अच्छे से चीज़ों को एनालाइज कर पा रहे हैं, तो गलती होने के चांसेस भी कम होते हैं और इस बार आपको उस पेन वाली सिचुएशन में पड़ने का जो चांस होता है वो भी कम होता है। तो अल्कोहल और ड्रग्स से आपको, इसमें तो आपको जाना ही नहीं है, इसके बारे में आप सोचिए ही नहीं। बट कुछ लोग जो इसमें चले जाते हैं अगर आपके आसपास कोई ऐसा है, प्लीज़ समझाइए कि ये सोल्यूशन नहीं है। It is going to damage you completely, physically, mentally, and it's it's going to completely damage your personality, your life. तो ये तो सही कहीं से भी नहीं है। अब जो चीज़ें अपने आप पर आपने काम किया, अपनी फैमिली मेम्बर्स के साथ बैठिए, उनसे चीज़ें शेयर करिए और सब कुछ बताइए कि क्या कुछ हुआ था, क्या कुछ आप चाहते हो या क्या कुछ चेंजेस आप अपनी लाइफ में करो। बहुत कुछ बातें हैं करने के लिए, तो फैमिली मेम्बर्स से जा कर के आप बात करिए, उनसे सपोर्ट लीजिए और सारी चीज़ें आप डिस्कस करिए। नाउ अब आपको, आपने जैसे हमने, हमारा टॉपिक ही ये है कि हम दूसरे रिश्ते में अब कैसे जाएं, क्योंकि हमारा दिल तो गवाही दे नहीं रहा, हम भरोसा करने की स्थिति में ही नहीं हैं, हम भरोसा नहीं कर पाएंगे क्योंकि I am already broken, how would I trust somebody. तो उस सिचुएशन में जहां आप भरोसा करने की स्थिति में नहीं हैं, अब धीरे धीरे आपको चीज़ें करनी है, अपने लिए करनी है। देखिए, पहले तो आप ये जानने की कोशिश करिए कि आप क्या चाहते हैं। आप क्या चाहते हैं ये ठीक है, आप समझने की कोशिश करिए, आपको पता भी होगा कि आप क्या चाहते हैं, लेकिन उससे भी बड़ा जो क्वेश्चन होता है वो ये होता है कि आप अपनी लाइफ में क्या नहीं चाहते हैं। हम खुद से ये सवाल कभी नहीं करते। हम सबको पता होता है कि हमें ये चीज़ चाहिए, हमें इस तरह का पार्टनर चाहिए, बट हम इस बात पर कभी ध्यान नहीं देते कि हमें इस तरह का पार्टनर नहीं चाहिए। तो इस बार जब आप breakup के बाद दूसरे रिश्ते में जा रहे हैं तो एक बार आप इस पर ज़्यादा फोकस करें कि आपको इस बार इस रिश्ते में क्या कुछ नहीं चाहिए, क्योंकि चाहिए वाला फैक्टर तो आपको क्लियर ही है। तो जब आप खुद से ये क्वेश्चन करते हैं तो सामने वाला इंसान जो भी आपके सामने आएगा उसकी पिक्चर आपके दिमाग में एकदम क्लियर भी हो जाती है और आप ये क्लियर होते हैं कि लाइफ में आपके, आपका जो अगला स्टेप है वो क्या होगा, क्योंकि आपको पता है, आपको ये पता है कि what I expect and what I don't. तो आपके जितने भी स्टेप्स होंगे, आपका जो रिएक्शन होगा, आपका जो emotional कनेक्ट होगा, वो भी उतना ही अच्छा होगा इस बार, क्योंकि आप इस बार खुद को एनालाइज करके स्टेप ले रहे हैं। तो आप सोशलाइज ज़्यादा होइए, लोगों से ज़्यादा मिलिए। लोगों से ज़्यादा मिलने में ये है कि हम ये नहीं कह रहे that you are desperate, आप you are going to find love, just to find love you are socializing. नहीं, सोशलाइज आपको इसलिए होना है ताकि आप खुद को डिस्ट्रैक्ट कर, कर, कर सकें उन सब चीज़ों से, पहली चीज़ है। दूसरा ये है कि जब आप बहुत सारे लोगों से मिलते हैं तो आपको बहुत सारे लोगों की साइकोलॉजी समझने का मौका मिलता है। जैसे जो मेरा प्रोफेशन है, अब आपके आपके दिमाग में क्या होगा, एक लड़का एक लड़की, एक लव रिलेशन, कुछ प्रॉब्लम आई, breakup हुआ, लेकिन कई बार सिचुएशन, पर्सनैलिटी इतनी अलग होती है कि आप इमेजिन भी नहीं कर सकते। तो सोशलाइज होने से आपको इंसान को जानने और समझने की शक्ति मिलती है। तो ये आप ज़रूर ये आ, कोशिश करें कि आप सोशलाइज ज़्यादा हो ताकि आप जो नेक्स्ट चॉइस करने वाले हैं वो अप्रोप्रिएट हो। नाउ जब आप मान, कई बार तो ऐसे होता है कि कहते हैं ना ऊपर वाला जोड़ियाँ बनाता है, तो जब आप बहुत सारे लोगों से मिलते हैं और शायद भगवान आपको किसी से मिलवा रहा है, तो कहीं ना कहीं हो सकता है कि जो आपका लव ऑफ लाइफ है वो आपको मिल जाए। बट कई केसेस में ऐसा <laughs> नहीं होता। लोग इतने ज़्यादा इंट्रोवर्ट होते हैं कि वो आ, सामने जाके बात नहीं कर सकते, वो इंटरेक्ट नहीं हो सकते। तो ऐसे सिचुएशन में अब तो डेटिंग ऐप्स भी बहुत ज़्यादा चले हैं। डेटिंग ऐप्स से मैंने, मेरे पास जो लोग आते हैं काउंसलिंग के लिए, देखिए काउंसलिंग की ज़रूरत तो किसी को भी पड़ सकती है। वो रिश्ता चाहे आपने आ, मिल के बनाया हो, आप साथ बैठे हो, आपने बात किया हो, आपकी फैमिली ने आपको मिलाया हो, या फिर आप किसी ऐप से मिले हो, जहाँ पर आप जेन्युइनली किसी को सर्च कर रहे हैं। देखिए ये वर्ड कोट करिएगा, जेन्युइनली आप किसी को सर्च कर रहे हैं, वहाँ पर आप जो होते हैं आप कनेक्ट होते ही होते हैं, आप कैसे भी मिले हो। तो जो मेरे पास केसेस आते हैं उनमें बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से मिले हैं या डेटिंग ऐप से मिले हैं। तो ये भी आज के दौर में एक आ, कह सकते हैं तरीका है जहाँ से आप अपने पार्टनर को सर्च कर सकते हैं। अब सर्च करने में ये बहुत ज़रूरी है कि आपको ये पता हो कि अगला इंसान क्या इंटरेस्ट रखता है, उसकी इंटरेस्ट क्या है। दिख दिखने में देखिए जो लुक्स होते हैं ना वो एक टाइम के बाद तो नहीं काम आते और ना ही आप अट्रैक्ट होते हैं, आप इंसान की क्वालिटी से अट्रैक्ट होते हैं। तो जब भी आप डेटिंग ऐप पर अपना, जब भी आप ऐसी कोई सर्च कर रहे हैं तो आप ये ज़रूर दिमाग में रखें कि आप अपनी बातों को कहें और दूसरे को भी समझें, ताकि आपको ये पता चल जाए कि इस this time this relation is going to last for long और ये केवल टेम्प्रेरी है। देखिए बहुत बार ऐसे होता है कि डेटिंग ऐप्स पे लोग आपसे मिलते हैं, कुछ समय के लिए आपके साथ रहते हैं, कनेक्शन उनका इमोशनली आपसे कोई नहीं होता, आप तो इन्वॉल्व हो गए इमोशनली बट वो नहीं होते। तो दिमाग खोलकर, दिल खोलकर अगले को समझिए, अगर वो जेन्युइन लगता है तभी आपको स्टेप लेना है। कि जब भी आप खुद को रेडी कर रहे होते हैं ना नेक्स्ट relationship में जाने के लिए, आप चाहते हैं कि अब आपकी लाइफ स्टेबल हो जाए, उस समय प्लीज़ आप, चाहे वो आप किसी से मिल कर के डिसाइड कर रहे हों या कोई भी मीडियम हो, आप किसी से, आपके पेरेंट्स किसी से आपको मिलवा रहे हों, दोनों ही केसेस में प्लीज़ अपने ऊपर ये प्रेशर मत रखिएगा कि मुझे रिलेशन में जाना है इसलिए मैं इंसान से मिल रहा हूँ, मुझे फिर से प्यार सर्च करना है इसलिए मैं इस प्लेटफॉर्म पर आया हूँ। इस प्रेशर के साथ आप कभी भी ना तो सच्चा प्यार ढूंढ सकते हैं, ना तो आप एक जेन्युइन इंसान की तलाश कर सकते हैं। Go very slow, if you feel it right, अगर आपको लगता है ये सही है तो ही आप स्टेप लें। आपको बहुत स्लो जाना है क्योंकि यहाँ पर मामला आपके दिल का है, यहाँ पर आपका जो इमोशन है वो इन्वॉल्व है और ये दो ऐसी चीज़ें हैं जो किसी को नहीं दिखती, ये दो ऐसी चीज़ें हैं जो आपको आप किसी को समझा ही नहीं सकते। तो इस केस में आपको बहुत स्लो, बहुत ही आराम से डिसीजन लेना है और प्रेशर बिल्कुल भी नहीं लेना है कि आपका breakup हुआ था, आप उसमें फेल हो गए, आप, आप क्या फेल हो गए, वो रिश्ता फेल हो गया या वो चीज़ें वर्क नहीं करी, इस बार कैसे होगा, मुझे तो I am in search of love. इस प्रेशर के साथ आप कभी भी जेन्युइन रिश्ता नहीं बना सकते। तो प्लीज़ प्रेशर दिमाग से हटाइए और दिमाग दिल दोनों को खोल करके आप कोई भी रिश्ते में जाने से पहले प्रॉपर एनालिसिस करने के बाद ही किसी को हाँ या ना कहिए, क्योंकि आपका हाँ कहना या आपका ना कहना ये आपकी पूरी ज़िंदगी डिसाइड करता है। और दूसरी बात यह है कि जब आप ये प्रेशर लेते हैं, आप अंडर प्रेशर काम कर रहे हैं, आपको ये एक तरीके से उलझन सी है दिमाग में, तो वो सारी उलझन, वो प्रेशर कि मुझे मुझे फिर से प्यार करना है, आपको वो सारी जो बुरी मेमोरीज़ हैं उनकी तरफ ज़रूर ले जाएगा। आपको सब कुछ याद आएगा, आप गिल्टी फील करेंगे, आप सैड फील करेंगे, आपको गुस्सा भी आएगा, क्योंकि आप खुद को प्यार की तरफ ढकेल रहे हैं, आप जा नहीं रहे हैं। और इस केस में क्या होता है कि आप जाने अनजाने आप फिर से उस जोन में आ जाएंगे कि कहीं इस बार भी मैं इस इंसान को खो ना दूं। तो खोने का डर डर जनरेट हो जाता है, भले आपका रिश्ता बना नहीं है, बट खोने का डर आपके अंदर पहले से ही जनरेट हो जाएगा। तो ये चीज़ें होने लगती हैं अगर आप खुद को प्रेशराइज करते हैं। नाउ अब आपको क्या करना है, आपको पहले ये पता होना चाहिए कि आपको लाइफ में क्या चाहिए। आपको तुरंत चूज़ नहीं करना है कि भाई ये देखने में अच्छा लग रहा है या इसकी बातें मुझे अच्छी लगी तो ये अच्छा इंसान है या इसी के साथ लाइफ है। Now don't be that picky कि आपने किसी को भी हाँ कर दी, आपको टाइम लेना है। और जो तीसरी और बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि जल्दबाजी नहीं। कई बार रिश्ते में पड़ने की, कई बार पता है शादी के केसेस में भी लोग ये सोचते हैं कि उम्र निकली जा रही है या मेरे साथ के लोगों की मैरिज हो गई, मेरे सारे फ्रेंड्स की मैरिज हो गई है, मैं ही रह गया हूँ, और उस एक स्ट्रेस में, उस एक प्रेशर में वो गलत डिसीजन ले लेते हैं। देखिए, आपको ये समझना होगा कि आप किस तरीके के इंसान के साथ लाइफ स्पेंड करना चाहते हैं। जिनकी शादी हो गई वो आपको सपोर्ट करने नहीं आएंगे, या जिनकी शादी आपसे पहले हो गई उनके बच्चे, they are not going to play any role in your life. तो ये आपकी लाइफ है, आपको हड़बड़ी में डिसीजन नहीं लेना है। शायद भगवान ने आपकी जो किस्मत में लिखा है पार्टनर लेट लिखा हो, लेकिन एक बात बहुत सत्य है कि एक ख़राब रिश्ते में जुड़ने से अच्छा, एक गलत पार्टनर के साथ जाने से अच्छा, पूरी लाइफ बिताने से अच्छा पता है क्या है कि अकेले रहो। मेरा तो ये मानना है कि अगर आप ज़िंदगी घुट घुट के काटो तो इससे अच्छा है कि आपकी ज़िंदगी आप बेटर जी सकते हैं, तो बी सिंगल, राइट। तो गलत रिश्ते में पड़ने से अच्छा तो यही होगा। तो ये सारी चीज़ें moveon करने के बाद जब आप दूसरे रिश्ते में जाते हैं तो ये सारी प्रॉब्लम्स आती हैं। इसलिए आपको दिमाग और दिल दोनों खोल करके डिसीजन लेना है। साथ ही साथ एक और बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि जब आप मैरिज की, स्पेशली मैरिज के टाइम पर हम बात कर रहे हैं कि अगर मान लीजिए आपका कोई एक्स था जिससे आप प्लान कर रहे थे मैरिज के लिए, बट किसी केस से वो नहीं हो पाई, बट अब क्या है, अब जो जिस आप रिश्ते में जा रहे हैं, जिसके बारे में सोच रहे हैं, उसके बारे में आप अपनी फैमिली से ज़रूर डिस्कस करिए, अपने घर वालों से या पेरेंट्स से मान लीजिए आप नहीं बात कर पाते तो अपने सिबलिंग से, भाई बहन से, किसी से भी आप बात ज़रूर करिए, डिस्कस ज़रूर करिए कि ऐसा ऐसा है। क्योंकि अगर आप अपनी चीज़ें कह देते हो ना तो वो चीज़ें, उस चीज़ को सपोर्ट करने के लिए बहुत सारे हाथ आपके साथ आ जाते हैं, तो गलती होने के चांसेस कम होते हैं, क्योंकि वो आपको एक बार बता देंगे कि हाँ चीज़ें सही हैं, तो आप, आपको एक सेकंड ओपिनियन भी मिल जाता है, साथ ही साथ आप अश्योर हो जाते हो कि ऐसा नहीं, मैं ही ऐसा फील नहीं कर रहा, ऐसा वाकई में है। तो moveon वाली कंडीशन से निकलने की कोशिश ज़रूर करिए, सबको करनी चाहिए। moveon बहुत डिफ़िकल्ट फेस होता है, इजी नहीं होता। दूसरी बार प्यार में पड़ना बहुत ही ज़्यादा हिम्मत का काम है। तो ये चीज़ लाइफ में अगर आपको आगे बढ़ना है तो ये स्टेप तो आपको लेना पड़ेगा। साथ ही साथ ये ज़रूरी इसलिए भी है क्योंकि प्यार दोबारा होता है। इट्स नॉट लाइक दैट कि प्यार सिर्फ एक बार जीवन में होता है फिर नहीं हो सकता, ऐसा बिल्कुल नहीं है। और जो सेकेंड टाइम आप जिसको चांस देते हैं ना, अपने दिल को एक मौका देते हैं ना, वो मौका हमेशा ही खूबसूरत होता है। ट्राई करके देखिएगा। तो आज के लिए इतना ही। Bye bye, take care, bye for now.